बहुत बड़ा मामला है और इसमें ऑब्वियस सी बात है हर किसी की जान की खतरा है, सिर्फ पीड़िता की नहीं, जो लोग आगे बढ़ रहे हैं उसकी भी सबकी जान को खतरा है। तो ये ऑन रिकॉर्ड आ जाए तो सबके लिए सेफ्टी हो जाएगी।
बिहार की सत्ता पर 16 सालों से नीतीश कुमार विराजमान है और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा भी देते हैं, लेकिन कुछ साल पूर्व जिस प्रकार से मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड का उद्भेदन हुआ था, इस पूरे मामले में जो मास्टरमाइंड ब्रजेश ठाकुर है वो अभी भी सलाखों के पीछे है। लेकिन कुछ साल पूर्व एक बार फिर बिहार सरकार की किरकिरी हो रही है। Patna शेल्टर होम जो गाय घाट बालिका गृह है, वहां पे पीड़िता ने जिस प्रकार से गंभीर आरोप वंदना गुप्ता पे लगा है, इस पूरे मामले को लेके समाज कल्याण विभाग की ओर से क्लीन चिट जारी किया गया था, लेकिन अब समाज कल्याण विभाग की नींद खुली है और जो बच्ची है, जो पीड़िता है, उसका बयान दर्ज कर दिया गया है। लेकिन इस पूरे मामले को लेके जो मॉनिटरिंग है, जो केस लड़ रही है Patna हाई कोर्ट की जो एडवोकेट है मीनू जी, वो हमारे साथ मौजूद है। उन्होंने कल जो विक्टिम है उसका जो पिटीशन है वो दायर कर दिया है। मंडे को एक और पिटीशन दायर किया जाएगा। क्या कुछ अभी तक अपडेट है, प्रत्येक अपडेट से हम आपको रूबरू करा रहे हैं। मैम, पहला जो पिटीशन आपने दायर किया था, लगातार ये काफ़ी गंभीर मामला है Patna शेल्टर होम को लेके। Patna शेल्टर होम पे आप काम भी कर रही है, जब इस तरह की घटना की लिपापोती की जाती है तो कहीं ना कहीं कानून का सहारा जो न्याय की मंदिर है, हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाता है। सो तो हाईकोर्ट ने इसका संज्ञान लिया, आपने एक विक्टिम का पिटीशन दायर भी किया गया। पिटीशन में जो दायर किया गया, क्या क्या मुख्य बातें हैं उसमें?
अभी तो फिलहाल हमने विक्टिम की ओर से पिटीशन दायर किया है, इंटरवीनर पिटीशन, और कोर्ट से हमने प्रेयर किया है कि हमें इंटरवीन किया जाए और हम पीड़िता की ओर से, पीड़िता ने अपना डिमांड किया है कि पचास लाख रुपए उन्हें कॉम्पनसेट किया जाए और गवर्नमेंट जॉब और उनको प्रोटेक्शन दी जाए, हर तरीके की प्रोटेक्शन। तो फिलहाल हम उनके तरफ से ये आ, मांग कर रहे हैं। और महिला विकास मंच की ओर से जो इंटरवीन इंटरवीनर पिटीशन जो जाएगी उसमें हम वो तमाम गड़बड़ियों का जिक्र करेंगे जिस जिस बातों को अभी तक उठाया जा रहा है, जैसे कि जो गर्ल्स वहाँ पे थी वो कहाँ गई, उनको वेरिफिकेशंस मांगेंगे कि वो सारी जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो ऑन रिकॉर्ड लाया जाए लड़कियों का, कब से कब तक वो कहाँ थी, कहाँ से आई, कहाँ गई, किसके द्वारा गई, किसको दिया गया, और वो लोगों का सत्यापन हो जिन लोगों को सौंपा गया। और एक प्रक्रिया का मांग किया जाएगा कि जब भी लड़कियां वहाँ से रिलीज़ हों तो एक एक तौर तरीका हम लोग ट्राई करेंगे कि उसको गठित कराने का, उसमें कमेटी बन, बनवाने की मांग की जाएगी कि महिला विकास मंच के मेंबर्स को उसमें शामिल किया जाए और जो भी और भी जो बातें हैं, जैसे कि सीसीटीवी कैमरा की फुटेज वो कैसे स्टोर करते हैं, किस हिसाब से, क्योंकि उसको मैनिपुलेशंस भी हो सकते हैं ना, सीसीटीवी उसे छेड़छाड़ किया जा सकता है, तो क्या हुआ था छेड़छाड़ उस दौरान, तो ये सारी बातों को और भी बहुत सारी बातें हैं जो हम उसमें मांग कर रहे हैं उस पिटीशन के थ्रू, और ये सारा चीज़ ऑन रिकॉर्ड आ जाएगा तो हमें और आसान होगी इस चीज़ों को आगे बढ़ाने में।
पिटीशन में जो बातें जिक्र की गई है, मुख्य बिंदु की बात कर ली जाए तो आप बोल रहे हैं जैसे कि 50 लाख रुपया, नौकरी और सुरक्षा दी जाए, क्या लगता है आपको कि जो पीड़िता है उसकी जान को खतरा भी है क्या?
बिल्कुल, बहुत बड़ा मामला है और इसमें ऑब्वियस सी बात है हर किसी की जान की खतरा है, सिर्फ पीड़िता की नहीं, जो लोग आगे बढ़ रहे हैं उसके लिए भी सबकी जान की खतरा है। तो ये ऑन रिकॉर्ड आ जाए तो सबके लिए सेफ्टी हो जाएगी और न्यायिक नज़र में होगी। अब अब जैसे कि चीज़ें थाना लेवल पे रहती है, लोअर लेवल पे रहती है तो थोड़ा सा बात अलग होती है, लेकिन अब न्यायिक नज़र में है तो हाई अलर्ट जोन में आ गए हैं सारे लोग।
जो पहला पिटीशन आपने दायर करवाया उसमें बच्ची के जान को खतरा को लेके ये सब बातें जिक्र है ना?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सारी बातें को जिक्र कर दिया गया है, सारी बातें को रख दिया गया है कि किस तरीके किन किन परिस्थितियों को उनको झेलनी पड़ी और क्यों झेलनी पड़ी, और अगर कुछ उल्लंघन हुआ है, जैसे कि मीडियाज़ में लड़कियों का नाम नहीं दिया जाता, उनके चेहरे नहीं दिखाए जाते, तो वो सब होता रहा स्टार्टिंग में। तो ये सब बहुत खतरनाक चीज़ें हैं ना कि वो लड़की के आ, का फेस वायरल हो गया, अब वो कहीं पे भी निकलेंगी कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान तो उसको दबाए रखने के लिए बहुत सारा चीज़ हो सकता है उनके साथ। तो ये सारी गाइडलाइंस की भी तो उल्लंघन हुई है, तो वो किन परिस्थितियों में किया गया, जस्ट because कि अगर एडमिनिस्ट्रेटिव अपने लेवल पे काम कर ली होती तो इतना बात आगे नहीं बढ़ता और वो लड़की एक ढकी हुई कवर्ड तरीके से अपनी बात को रख सकती थी, लेकिन उसको पूरा एक्सपोज कर दिया गया। तो उसको तो बहुत ज़्यादा अगर जो भी माफियाज होंगे जो इस तस्करी में लगे हुए होंगे तो उन उनको तो कहीं ना कहीं इस बात की जानकारी हो गई होगी, इसकी पहचान हो गई होगी। तो बहुत तरीके की बात चीज़ें हैं ना जिसे जिसे मद्देनज़र रखना है हम लोगों को।
मैडम एक चीज़ और, बिहार में शेल्टर होम जो है हमेशा विवादों में रहा। मुजफ्फरपुर की बात कर ली जाए, Patna शेल्टर होम की बात कर ली जाए, तो आप, आप समाज कल्याण के तरफ से जो भी बच्चियां वहाँ पे रहती होंगी, जो जिनका जो टर्म है ख़त्म हो जाता होगा, जब उनको छोड़ा जाता होगा, तो क्या कुछ प्रक्रिया है? ऐसा लगता नहीं आपको कि लापरवाही बरती गई होगी? जिस प्रकार से आप बात कर रही हैं कि पाँच बच्चियाँ जो है लापता, बेचे जाने का डर है, ये तमाम चीज़ें जो है इसको बेहतरीन तरीके से देख रेख में लाया जाए।
बिल्कुल, मैंने वो अभी उसी पे तो मैं बा, बात कर रही थी अभी कि उसको वो बिल्कुल एक ये बहुत सेंसिटिव चीज़ है कि किनको दिया जा रहा है, तो वो तो एक होल एंड सोल सुपरिटेंडेंट ही रिस्पॉन्सिबल होती हैं कि, और वो वहाँ के जो सुपरिटेंडेंट है वो उनके कमांड में है कि वो किनको सौंप रही हैं लड़कियाँ, तो वो स्वतंत्र हो गई।
अपने अपने उस ज़िम्मेदारी में कि वो किस, कुछ भी कर सकती हैं। मैनिपुलेशंस हो रहा है तो उसका चेक हो भी रहा है कि नहीं, क्योंकि चेक्स एंड बैलेंसेस बहुत ज़रूरी है कि आप जब कुछ काम कर रहे हैं तो उसका, उसकी चेक्स हो ऊपर से कि वो कौन कर रहा है, तो उसको मैजिस्ट्रेट लेवल पे किया जाए कि हाँ रिलीज़ हो रहा है तो बिफोर मैजिस्ट्रेट हो जाए, सत्यापन हो जाए। तो इन सभी चीज़ों को एक कानूनन ढंग से बाध्य कर दिया जाए कि कोई भी लड़कियाँ मिसयूज़ ना हो। जैसे कि बेल होता है तो बहुत तरीके से बांधा जाता है कि बेलर कौन है, क्या है, तो उसी तरीके से ये भी एक बेल जैसा एक सिस्टम बने कि जहाँ पे सारी चीज़ों को एकदम बाध्य कर दिया जाए कि जो इंसान जो ले जा रहा है उस बच्ची को या फीमेल को, तो वो एकदम सत्यापन हो उसका, ऑथेंटिकेशन बहुत ज़रूरी है।
सेकंड पिटीशन आप मंडे को दायर करें, उसमें क्या कुछ रहेगा?
सेकंड पिटीशन मंडे को डाल रही हूँ। बोला तो उसमें पूरी इस गड़बड़ी को लेकर जितनी भी तमाम गड़बड़ियाँ हैं रिमांड होम के अंदर, उसको लेकर के हम लोग वो पिटीशन दायर कर रहे हैं।
एक चीज़ ये भी आ रही है कि लगातार बच्ची जो है काफ़ी डरी,
आ,
सुरक्षा मिलता तो बेहतर रहता उसके लिए।
जी हाँ, वो डरी हुई तो है, सहमी हुई सी भी है, क्योंकि इतनी कम उम्र में कोई बहुत ज़्यादा सहम जाता है जब इतनी सारी चीज़ों को वो झेलता है। तो मीडियाज़ आ रहे हैं, कानूनी कार्रवाई चल रही है, पुलिस बयान हो रहे हैं, सीजीएम जी का बयान हो गया और स्टेट वेलफेयर में दो दो तीन तीन काउंसलर्स को लेकर के तीन तीन चार चार घंटा उनको बहुत उलझाया जाने की कोशिश की जा रही थी। तो इस तरीके से तो थोड़ा सा तो
अच्छा, शेल्टर होम पे आप कई सालों से काम कर रही हैं, शेल्टर होम के कार्यों को आप करीब से जानती होंगी, किस प्रकार से शेल्टर होम में लोगों को रखा जाता है, मतलब काफ़ी जो चीज़ होना चाहिए वो नहीं होता अंदर।
हाँ, मैं काफ़ी क्लोजली सब चीज़ों को देख रही थी पाँच साल से। तो
किसी का केस देख रही थी क्या आप पाँच सालों से? मतलब किस तरह से काम करते थे
मैंने मैं मैंने मेरे ख्याल से मैं पाँच छः लोगों का केस देखी हूँ।
बाहर निकलवाने में?
दो हाँ, 2017 से।
बाहर निकलवाने में कितने लोगों को अभी बचियों को?
हाँ जी हाँ। तीन लोग तो निकली हैं और बाकी लोगों का जब मैंने पता किया तो उस समय मुझे ये बोला जाता था कि उन लोगों को रिलीज़ कर दिया गया और वो लोग ट्रांसफ़र कर दिए गए। तो मुझे लगा कि अच्छा शायद ट्रांसफ़र का तो प्रावधान है कि एक एक शेल्टर होम से दूसरे होम में कर देते हैं, तो मैं उसको हल्के में ले लिया था। मुझे लगा था कि लेकिन अब जब जिस तरीके की बातें निकल के आ रही हैं तो मुझे लग रहा है कि शायद <laughs> उन लोगों का भी तस्करी कर दिया गया हो।
सुरक्षा सबसे पहले थी।
सुरक्षा तो वेरिफिकेशन होनी चाहिए कि लड़कियां कहाँ गई। जो तीन चार दो तीन लड़कियां जो है मेरे नज़र में है, मैं जानना चाहती हूँ कि कहाँ हैं।
आप उनकी वकील थी क्या?
जी हाँ, मैं उनकी वकील थी। वो लोग मेरे से लीगल असिस्टेंस लेती रही हैं और एडवाइस भी लेती रहती हैं।
तो उनके गार्जियन के संपर्क में आप रहती हो?
नहीं नहीं, वो लोग भूली भटकी कैटेगरी की थी, तो उनका उनका कोई आगे पीछे नहीं हुआ करता था। तो जैसा कि अब तो ये सार्वजनिक हो चुका है कि वहाँ पे मोबाइल फ़ोन्स यूज़ होते हैं, तो मोबाइल के ज़रिए वो मुझसे कांटेक्ट करती थी।
अच्छा, आप बाहर निकलवा काम करती जो भी प्रक्रिया कानूनी।
हाँ, जो कानूनी प्रक्रिया, जो जो लीगल असिस्टेंस जिनको चाहिए होती थी, तो वो जैसे मैं किसी एक की वकील हूँ तो अग, अगला जो पर्सन है वो उसे भी लीगल असिस्टेंस की ज़रूरत होती है, तो वो वाया वाया किसी से कांटेक्ट करवाते हैं वो लोग, इस तरीके से।
मैम लेकिन एक चीज़ है, मान लीजिए जिसका कोई नहीं होता, अंदर में बच्चियाँ रहती है, आपसे संपर्क शादी कानूनी प्रक्रिया के तहत आपने बाहर निकाला, तो जब बाहर निकाला जाता है, जो भी कानूनी प्रक्रिया की चीज़ें होती है, तो क्या कोई गार्जियन खोजा जाता है कि मतलब?
पहले गार्जियन को खोजा जाता था, पहले भी और अभी भी खोजी जाती है गार्जियन के ही, लेकिन जो लड़कियां मेजर हो जाती है, जैसे कि बहुत सारी कैटेगरी की लड़कियां हैं जो जो भूली भटकी हैं, जिनका कोई नहीं आगे पीछे, और कुछ हैं जो कि लव मैरिज कर ली हैं या परिवार से झगड़ा करके चली निकल के चली आई, तो उन लोगों को परिवार भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहती। उनके गार्जियन है पर वो लोग कहते हैं कि मुझे कोई मतलब नहीं उन लड़कियों से। तो उन जैसी लड़कियां जो मतलब कि बाहर निकल के बाहर की दुनिया देखना चाहती हैं, कमाना खाना चाहती हैं, अपने पैर पे खड़ा होना चाहती हैं, तो उन लड़कियों में कभी-कभी जिज्ञासा होती है कि मैं बाहर जाऊं, मैं कमाऊं खाऊं, तो वो अपने आप को रिलीज़ करने के लिए पिटिशंस ये सब दायर कर सकती हैं और करती हैं। तो उन जैसी लड़कियों को स्वतंत्र रिहाई करने का आदेश है कि आप कर सकते हैं, लेकिन एक पर्टिकुलर केस में किया गया था, उ, उस, उसका पूरा एडजुडिकेशन हाई कोर्ट ने किया था, तब किया गया था, लेकिन उसका मिसयूज़ हुआ उस ऑर्डर का। मुझे ऐसा अब लग रहा है, अब प्रतीत हो रहा है कि उस ऑर्डर का इस्तेमाल किया गया और वंदना गुप्ता को एक हटकंडा मिल गया था कि इसके आधार पर मैं बहुत सारा चीज़ कर सकती हूँ, तो उन्होंने उसका मिसयूज़ किया।
2017 से ही शेल्टर शेल्टर होम पे काम कर रही हैं, आपको नहीं लगता कि अंदर का खौफनाक सच अब बाहर आ रहा है?
देखिए, मुझे थोड़ा सा भनक तो था, और जैसे मैं सुना करती थी कि आ, इस तरीके की चीज़ें हैं, तो पहले लगता था कि शायद अब ये रिफॉर्म हो चुका है तो अब शायद चीज़ें ठीक हो गई हैं, और लेकिन चीज़ें ठीक नहीं हुई थी, उसे दफना दिया गया था। एक dark side of the home था।
खौफनाक सच
हाँ, और तो वो धीरे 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 उजागर हो, होता चला गया और अब इस रूप में उजागर हो रहा है कि जित जो इनके थ्रेड्स हैं, जो थ्रेड्स हैं जो काम कर रहे हैं, क्योंकि मुझे लगता है वंदना गुप्ता एक बहुत छोटा सा पहलू है इसका, इसके आगे पीछे बहुत बड़े-बड़े पहलू होंगे जो कि अब खुल जाना चाहिए, जो, जो कि एसआईटी ही खोल सकती है।
देखिए, सीधे तौर पे ये पीड़िता की वकील थी जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि जो भी कानूनी प्रक्रिया है, पिटीशन है, मंडे को एक और पिटीशन डाला जाएगा, लेकिन जिस प्रकार से लगातार Patna शेल्टर होम पे जो सवाल उठ रहे हैं, लगातार खौफनाक सच जो बाहर आ रहा है, वो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। और वंदना गुप्ता तो एक छोटा मोहरा है, जब ये जुबान खोलेगी तो बड़े-बड़े लोगों का नाम आएगा और कहीं ना कहीं बड़ा सीधे तौर पे कह सकता है कि धमाका हो सकता है। कैमरामैन अजय के साथ रोहित, NBC 24 Patna.